बेटा एक बहुत ही छोटा सा शॉर्टकट आपके दो शॉर्टकट डिस्कस करने, एक आपको एनपीवी में बहुत हेल्प करेगा और दूसरा ऑफ कोर्स के डी वन माइनस टी में आईआरआर में फैसिलिटेट करेगा आपको। लेट्स से आप एनपीवी कैलकुलेट कर रहे हैं, आपने सारे नेट कैश फ्लोस निकाल लिए, कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10% है। अब आपको बेटा एफ नाइन में इसकी डिस्काउंटिंग करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली एनपीवी का फंक्शन यूज करें। लेट मी पहले मैं जर्नल को करेंसी में कन्वर्ट कर लूं ताकि मसले ना हो। इज इक्वल टू आप सिंपली एनपीवी लिखें, ब्रैकेट ओपन करें, ये मैंने लिया कॉस्ट ऑफ कैपिटल कॉमा सारे मैंने पॉजिटिव कैश फ्लोस ले लिए, ब्रैकेट कर दिया close plus initial investment. Here comes your NPV. आपकी एनपीवी आ चुकी है 3814.49। तो बेटा आपने अब ये एफ नाइन में बेसिकली सिंपली एनपीवी का फंक्शन यूज करें और एनपीवी आ जाएगी। एक चीज और, जब हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल में के डी वन माइनस टी निकालते हैं रिडीमेबल बॉन्ड में, एक दफा पॉजिटिव एनपीवी एक दफा नेगेटिव एनपीवी, इसकी कोई जरूरत नहीं है। डायरेक्टली आप आईआरआर का फॉर्मूला यूज करेंगे, के डी वन माइनस टी आ जाएगा मिसाल के तौर पे। लेकिन याद रखिएगा बात हो रही है रिडीमेबल बॉन्ड्स की। कौन से बॉन्ड्स की बात हो रही है जी? I am talking about redeemable bonds. हम रिडीमेबल बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं। मान लेते हैं कि इसका मैच्योरिटी पीरियड तीन साल का है। ओके, यहां ले लेते हैं जी कैश फ्लोस। अब टाइम जीरो में बेटा अगर रिकॉल करें तो market value of the bond आती है, अज्यूमिंग मार्केट वैल्यू बॉन्ड है 120। अगली चीज अच्छे से सुनिएगा, लेट से बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट अज्यूम कर लेते हैं 10%, 10% पार वैल्यू पे लगेगा, nothing is mention, par value 100 होती है, 100 का 10% 10 है। टैक्स रेट ले लेता हूं मैं 20%। अगर मैं 100 का 10% लूंगा 10 आएगा, उसको 1 माइनस टी करूंगा तो 8 आएगा, क्योंकि मैं टैक्स रेट ले रहा हूं 20%। यहां भी 8 आ गया, यहां भी 8 आ गया। अब सुनिएगा, जब बेटा लास्ट ईयर की बात करेंगे तो लास्ट ईयर में बेसिकली 8 के अलावा 8 तो आएगा ही आएगा, इंटरेस्ट 1 माइनस, इसके अलावा रिडम्पशन अमाउंट आएगा। अब हमें पता है रिडम्पशन पार पे भी हो सकती है, प्रीमियम पे भी हो सकती है, और यहाँ पे कन्वर्जन वैल्यू भी आ सकती है, डिपेंड करता है। एक मिनट के लिए मैं अज्यूम कर लेता हूं कि यहाँ पे जो बेसिकली रिडम्पशन है वो पार वैल्यू पे, तो थर्ड ईयर मैच्योरिटी है, मैच्योरिटी पीरियड तीन साल का है, रिडम्पशन अगर पार वैल्यू पर है तो तीसरे साल में इंटरेस्ट वन माइनस टी एट का भी आएगा और रिडम्पशन वैल्यू हंड्रेड की भी आएगी।
अब मुझे निकालना है K D one minus T, तो बहुत सिंपल है जी, K D one minus T आप सिंपली यहाँ पे I R R का फॉर्मूला यूज करेंगे, ब्रैकेट के साथ ये सारी वैल्यूज लें, bracket close, here comes your answer. आपका K D one minus T basically आ रहा है one percent, your K D one minus T is one percent. आपको कोई कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है, ठीक हो गया जी। अब तो बहुत ही आसान हो गया, K D one minus T भी आप डायरेक्टली कैलकुलेट करेंगे और एनपीवी को एनपीवी के फंक्शन से आप डेफिनेटली कैलकुलेट करेंगे। So simply thank you very much. अगर मैं आपको थोड़ा चेंज करके बता दूं, एक और ले लें जी सवाल K D one minus T का, ताकि बाज बच्चे बोले सर वन परसेंट ये, अबे तो कोई बात नहीं बेटा, ये लो वैल्यूज चेंज ले लो भाई, ये ले एक और रिडीमेबल बॉन्ड ले लेते हैं, लेट्स से कैश फ्लोस ले लेते हैं, मान लेते हैं जी यहाँ पे है market value of the bond minus one one five, let's say ये एट है, ये भी एट है और ये भी एट है, प्लस लेट्स से रिडम्पशन एक सौ दस के टेन परसेंट प्रीमियम पे, प्रीमियम पार वैल्यू पे दिया जाता है। तो लास्ट ईयर में बेसिकली एट के डी वन माइनस टी के अलावा रिडम रिडम्पशन अमाउंट भी आएगा और अज्यूम कर लेते हैं कि रिडम्पशन अमाउंट टेन परसेंट के प्रीमियम पर है, तो वन हंड्रेड एंड टेन लिखा। अब आपने कुछ भी नहीं करना बेटा, K D one minus T simply आप I R R का फंक्शन यूज करेंगे and here comes your K D one minus T. लेकिन याद रखिए ये फॉर्मूला बेसिकली जो अप्लाई हो रहा है वो रिडीमेबल बॉन्ड्स पे अप्लाई हो रहा है। So simply thank you very much watching this lecture and अस्सलाम वालेकुम। प्लस अगर आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं करवाया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, आपको इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम।